दोस्तों, मोबाइल और कंप्यूटर संबंधित जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और लगातार अपडेट्स के लिए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, डिजिटल India और बदलती तकनीक के साथ हर एक चीज़ जो है डिजिटल होती जा रही है। चाहे आपका कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट हो या कोई पर्सनल डाटा, हर एक डॉक्यूमेंट्स जो है अब डिजिटल फॉर्मेट में सेव हो रही है। ऐसे में दोस्तों खतरा इस बात का होता है कि आपका जो डाटा है, आपका जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो लीक ना हो जाए या फिर आपका डाटा हैक ना हो जाए। ऐसे में दोस्तों आपको इस बात का कंफर्मेशन करना पड़ेगा कि आपके सिस्टम में किसी प्रकार का कोई वायरस तो नहीं है, कोई ऐसा तो सिस्टम नहीं लगा हुआ है आपके सिस्टम में कि आपका जो डाटा है, आपका जो डॉक्यूमेंट है वो लीक ना हो रहा हो। तो ऐसे में दोस्तों हम क्या करें और इसका क्या सॉल्यूशन है, तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इन्हीं सब बातों के ऊपर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे वायरस टोटल डॉट कॉम के बारे में, जिसकी मदद से जिस वेबसाइट पे जाके आप किसी भी फाइल को डाउनलोड करने से पहले आप उसको एक बार चेक कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं। स्कैन करने से दोस्तों आपको पता लगेगा कि आपके फाइल में, जिस फाइल को आप डाउनलोड कर रहे हैं, कि क्या उस फाइल में कोई वायरस तो नहीं है या ऐसा कोई सिस्टम तो नहीं लगा है कि आपका जो सिस्टम है, आपका जो कंप्यूटर है, आपका जो डाटा है वो लीक हो रहा हो या फिर हैक हो जाए। तो इन्हीं सब मुद्दों पे आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है, काफ़ी उपयोगी होने वाला है। और वीडियो को देखने के बाद में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो एक बार इसको लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आइए दोस्तों हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों वायरस टोटल डॉट कॉम का यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको उस वेबसाइट को खोलना है जिस वेबसाइट से आप किसी भी फाइल को, किसी भी टाइप के फाइल को आप जो है डाउनलोड करना चाहते हैं और उसका जो है आप ये डिटेल देखना चाहते हैं कि क्या उस फाइल में किसी प्रकार का कोई वायरस तो नहीं है, कोई ऐसा तो सिस्टम नहीं लगा है जिससे वो फाइल जो है आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो तो आपके कंप्यूटर की जो इन्फॉर्मेशन है वो शेयर हो जाए, वो लीक हो जाए, वो हैक हो जाए। तो उसके लिए दोस्तों जो है सबसे पहले हमने यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे खोल रखे हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे जो है एक रॉयल जाट नाम से यहाँ पे मैंने एक टैब खोल रखा है। यहाँ पे जो है कुछ गाने मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किए हुए हैं। जैसे मैं चाहता हूँ कि इस गाने को मैं इस अलग-अलग क्वालिटी में डाउनलोड करूँ और डाउनलोड करने से पहले मैं इसके बारे में चेक करना चाहता हूँ कोई वायरस तो नहीं है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इस लिंक पे हम राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद में कॉपी लिंक एड्रेस पे क्लिक कर देंगे। कॉपी लिंक एड्रेस पे क्लिक करने के बाद में आप जाएंगे वायरस टोटल डॉट कॉम, ये होम पेज इस टाइप से दिखेगा। यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे जो है फाइल, यूआरएल और सर्च, तीन ऑप्शन यहाँ पे दिख रहे हैं। सबसे जो पहला ऑप्शन है फाइल, यानी कि अगर आपके कंप्यूटर में कोई फाइल है उस फाइल को आप स्कैन करना चाहते हैं तो यहाँ से अपलोड कीजिए और उसको स्कैन कर लीजिए। फिलहाल जो है हम किसी फाइल को अपलोड नहीं करेंगे, हम जो है यहाँ पे यूआरएल के द्वारा हम उसको स्कैन करके उस पार्टिकुलर वेबसाइट को हम चेक करके देखेंगे। तो हम जाते हैं यूआरएल वाले ऑप्शन में। यहाँ पे जाने के बाद में हम उस गाने को जो है लिंक कर लेते हैं, यानी कि उसका जो लिंक है उसको हम कॉपी कर लेते हैं। अब जैसे मान लीजिए कि हम इसको जो एच डी क्वालिटी में डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा, राइट क्लिक करेंगे, कॉपी लिंक एड्रेस पे क्लिक करेंगे और जाएंगे वायरस टोटल डॉट कॉम पे और यूआरएल में जाके हम उस जहाँ से मैंने कॉपी किया था उसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे आप देख पा सर्च और स्कैन का ऑप्शन है, इस पे हम क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा आपको जो है टाइम देना पड़ेगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये जो वेबसाइट है स्कैन करके पूरा डिटेल हमारे सामने में रख दिया। ये जो है सारा जो है एक एक चीज यहाँ पे डिटेल दिखा रहा है, सारे के सारे यहाँ पे क्लीन का इंफॉर्मेशन आ रहा है, यानी कि इस वेबसाइट पे किसी प्रकार का कोई वायरस नहीं है। तो अब जो है इस फाइल को आप जो है इजीली आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। उसी तरीके से मैंने एक वेबसाइट खोल रखा है, मैंने एक अपना वेबसाइट खोला है। इस लिंक को हम यहाँ से कॉपी करेंगे और इसको जो है हम इसी तरीके से यूआरएल के द्वारा हम इसको एक बार चेक करके देखेंगे कि क्या इस वेबसाइट में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। तो दोबारा से हम वायरस टोटल डॉट कॉम खोल रहे हैं और यहाँ से यूआरएल पे जाते हैं और यहाँ पे जो हम इसको पेस्ट करके इसको हम एक बार सर्च और स्कैन पे क्लिक कर देते हैं। अब ये थोड़ा सा टाइम लेने के बाद में ये एनालिसिस कर रहा है ये, और एनालिसिस करने के बाद में तब इसकी डिटेल हमारे सामने में आएगी, तब हम पता लगा पाएंगे कि क्या हमारे वेबसाइट में कोई वायरस तो नहीं है। अब जो है मेरे सामने में आप देख पा रहे हैं कि सारा रिजल्ट जो है आ, किसी प्रकार का कोई निगेटिव रिजल्ट तो नहीं आया है, सबको जो है इसने क्लीन ही किया है, किसी प्रकार का कोई वायरस नहीं, यानी कि हमारा वेबसाइट भी जो है अभी सेफ है। और अगर आप किसी भी प्रकार के किसी भी फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो एक बार जो है आप उसको वायरस टोटल डॉट कॉम पे जाके आप उसको एक बार चेक कर ले, कंफर्म कर ले कि क्या उस फाइल पे कोई वायरस तो नहीं है।